यहां बहुत कमी होती है ध्यान देने यूग के बात है मंत्रू पर अविश्वास मत करो नाम पर अविश्वास मत करो तुम अनुष्ठान को जानते ही नहीं कैसे किया जाता है एक कामना की पूर्ती तुम बिश्व की कामना की पूर्ती कर सकते हो बिश्व की कामना की पूर्थी दोले आप क्यों नहीं कर लेते क्योंकि हम बिश्वात्मा की कामना किये हुए है हम बिश्व की नहीं है हम जिस बात की कामना किये हुए है उसके लिए बिश्व का बिश्वरण करना है मन मन की रुचिजान इनेह विदिय अनुषरें हम प्रियालाल की मन की बाद जानकर उनकी शेवा में रत होना चाहते हैं नाम और मंत्र में इतनी ताकत है आप उशको समझ नहीं पाएं आप विचार करके देखें जब कोई पवित्र अनुष्ठान कोई राक्षस करता था तो बहुत पहले से ही मदिरा त्याग देता था मांश खाना त्याग देता था दूश्रे की निंदा करना त्याग देता था अपवित्रता का त्याग कर देता पराम पवित्र रिश्यों की तरह होकर वो तव अनुष्ठान करता था यद्यपी वो जगत विनास के लिए अनुष्ठान होता पर उसके लिए भी पवित्रता की ऐसी आवश्यक्ता थी अब आप बेविचार करो शराप पीओ, मांस खाओ, गंदे आचरन करो और बोलो हमने राधा राधा कहा लेकिन काम नहीं बना वो बोल रहे थे कि कुतना भी बड़ा शंकट हो फिर बोल रहे हैं अगर भयानक से भयानक बिपत्ती को ऐसे ननस्ट कर दे तो बता देना इसका जब करो और जब तक तुम्हारा काम पूरा न हो जब ब्रह्मचर्शे रहो जूट मत बोलना मदिरा मत पीना मांस मत खाना और नाकाम हो जाए तो में बताना के भारी से भारी बिपत्ती का नास करके भगवान श्री कृष्ण का आस्त्रे उसे उचे उठा देगा इस जगत की धरा से उठा देगा विश्वाशने आप मदिरा पी मांश खाओ बेविचार करो और सोचो लाग दो लाग महत्मा को दे देंगे हमारी कामना कूर्ती हो जाएगी बिलकुल भूल में मत रहे ना आपको शंशे होता है नाम पे संसे होता है मंत्रों पे संसे होता है सास्त्र के विधान पर आप चलते हो सास्त्र विधान से कहां चलते हो अरे हम जब कहरें कोई राक्षस भी अनुष्ठान करता था तो वो इन नियमों का पालन करता था इतना अनुष्ठान में कि मेघनात को पेरों से मार रहे है बंदर भालू पर उन ना मंत्र छोड़ रहा है ना हील रहा है ना उनकी तरफ देख रहा है इतना सहन सील होना चाहिए अनुष्ठान के लिए किसी कामना की पूर्ती के लिए सांगो पांग अनुष्ठान करो भला कामना की पूर्ती नहों जाए आप शास्त्रों में पढ़के देखो शंतान उत्पत्ति के लिए कैसे पयोगरत का कैसे अनुष्ठान के आ पवित्र रहे करके इतनी इतनी मात्रा में ये अहार लेना इस मंत्र का जब भगवान गर्भ में आ गए क्या चाहिए तुम्हें भारी से भारी बिपत्ति को दूर करने के लिए आर्थ भाव से पुकारो भगवान को तुम्हें धनी वनना है अनुष्ठान कीजिए हम करें किसी विशेश मंत्रादी की तरफ न बढ़िये बोलिये राधा राधा क्या चाहिए आपको क्रिश्न क्रिश्न बोलिये साम मंत्रों का सार है नाम में आप बोलिये तो नाम पवित्र हो ये गंदे आचरन शोड़िये क्या चाहिए आपको भगवान का नाम जहां गूंजता है वहाँ एश्वर अपने आप चरणों में लोटता है अब चल कपट करो इंशा करो गंदे आचरन करो सोचो हम बहुत बड़े धनी बन जाएं तो दुस्कृती का फल दरिद्रता और दुख होता है शुकृत का फल एश्वर और शुक होता है अब लगाओ तुम काटेदार ब्रक्षोर चाहो कि हमको रसीला फल प्राप्त हो तो इसे मूर्खता ही कहते हैं फिर दोस्च देता है काल, कर्म, ईश्वर को, शास्थ्रों को, मंत्रों अरे कोछ नहीं नाम मंत्र में जराशी भी अनुष्ठान में तुरुटी हो जाए तो उसका फल बदल जाता है आप कहा अनुष्ठान कर रहे हैं? कौन सा अनुष्ठान कर रहे हैं? शब्षे पहला नियम अनुष्ठान का होता है पवित्र आचरा ब्रह्मचरे शत्यवाद पवित्र भोजन शैयम सिर्फ कोई भी अनुष्ठान कर किशी भी विशय का अनुष्ठान करके देखो अभी हो जाएगा ये तो हमसे नहीं होगा तो फिर आप बड़ी-बड़ी काम नहीं करते हो हवा में काम नहीं पूर्ण हो जाएगी किशी की भी काम किशी का भी महावली या तेजस्वी पुत्र पैदा हुआ उसको देखो कैसे रहा है उसकी माता पिता कैसे आचरन किया है दस हजार वर्ष तक भगवान श्रीहरी में मन लगाकर निरंतर मंत्र जपने पर कश्यप और विंता जी ने भगवान गरुण जी को प्रकट किया भगवान गरुण जी श्रीहरी के वाहन प्रथम पुत्र अरुण जी जो शूरी के सामने बैठे हुए सार्थी बने करदम जी फारी तपश्या करके पत्नी प्राप्त कर रहे हैं तो भगवान श्वेम कपिल दियुजी की रूप में अउतार ले रहे हैं बीना भजन के बीना पवित्रता के बस कामनाओं की पूरती हो जाएगी मनमानी आचरन कुछ निम्बू काट दो उसमें सिंदूर रख दो या कलावा बांद दो या अंगूठी बांद लो या जंतुर मंतुर बांद लो इनसे कुछ होगा कुछ नहीं होगा राधा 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 जो चाहोगे हो जाए पर पवित्राचरन साथ में पवित्राचरन हो ना ऐसे एक चपत लगा दी सुरुची ने क्योंकि उसकी रुची के खिलाफ हुआ कि वो पिता की गोद में बैठना चाहते थे छत्री वालक माता के पास गए उनका नाम शुनीती है वो शुन्दर नीती से चलती है वो रुची से चलती है सुरुची अपनी रुची और वो शुनीती शुन्दर नीती से चलती है मा पिता जी ने गोद में बैठाला नहीं और मा ने चपत लगा दी और कहा तू ऐसे की गर्व से प्रगट हुआ है सिंगाशन का अधिकारी नहीं अगर तुझे सिंगाशन पर बैठना है तो जा तपश्या कर और मेरे गर्व से प्रगट हो तो प्रश्या इस बात की कर कि मेरे गर्व से ताप कहीं तुम पिता की गोद में बैठ सकता है गो ले हाँ बेटा महरास तो मुझे दाशी भी मानने के लिए तैयार नहीं है बेटा भगवान नारायन का जिसने आश्रे लिया उसकी कोई कामना धुरी नहीं रही जाओ तुम भगवान श्री हरी का आश्रे लो वही तुम्हारी कामना की पूर्ती करेंगे मेरे में तो कोई शामर्त नहीं पर मैं आशिरवाद देती हूँ मेरा आशिरवाद कवच की तरे तुम्हारी रक्षा करेगा पाँच वर्ष का बालग चला भगवान की प्राप्ती के लिए वो प्रेम नहीं चाह रहे हैं वो पद चाह रहे हैं कैसी जीवन भी तित किया देखो छह महीने की बाद बोले छह महीने में के छह महीने में एक छोटा सा बालग कितना कष्ट सहरा है छे मेने तो बहुत समय हो गया भगवान तो इसे भी बहुत करुणा में एक आर्थ पुकार में उपस्थित हो जाते हैं एक बार जिन नाम ली हितसो होयती दीन अगर कोई कामना नहीं है केवल प्रभू की मिलन की चाह है और हरदे आर्थ भाव से पुकार दे तो दूसरा नाम नहीं लेना पड़ेगा एक बार जिन नाम ली हितसो होयती दीन ताको संग नचान ही दुरू अपनों करिलीन ये महारशिक सेखरों के वचन है कोई हैशे मिथ्या वचन थूड़ी श्वास को भी रोक लेते हैं भगवान का जो मंत्र श्री दिवर्ष नारजी ने दिया उशी का ध्यान कर ले ऐसा पद मिला कि सब तिरी श्री परिक्रमा करते हैं ना उनके पिता को मिला ना उनके पितामा को मिला इसके आगे तो है नहीं पर आप देखो कामना की पूर्ती के लिए कैसे निष्ठावान हो करके प्राणों को समर्पित करके भगवान की बीडी सिगरेट पियो प्याज लेस्टुन मांस मच्वली दुनिया की दली दुनाएं करो हमारी कामनाओं की पूर्ती हो जाए बकवाश करते हैं लोग आकर परमार्तों के एक हसी बना दिया है एक मजाग बना दिया है शंतों को एक नाटक बना दिया है संत मार्गों के एक उपहास का सुरूप बना दिया है हमारी ये कामना की पूर्ती कर दो उनका जीवन कामना की पूर्थी के लिए तुम्हारे है अरे तुम्हें निश्काम करके भगवत शाक्षात कार कराने के लिए कि ये छोटी मोटी जिन्द में तुम फस कर तुम्हारी दुर्गती हो रही उसी में और वो बढ़ावा देने के लिए है परफशन शार तो अपनी बात मानता है उश्नासास्त्र की बात मानता है नश्रंतों के